नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे गार्डनिंग चैनल पर। आप जो ये पौधे देख रहे हैं, ये cockscomb ke paudhe हैं, बहुत ही सुंदर पौधे लगते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाएं। इनके पौधे कैसे तैयार करें और इनको गमलों में कैसे लगाएं, यहाँ मैंने इनके बीज ले लिए हैं। इसके पैकेट को फाड़ लेंगे पहले हम। इसके बीज बहुत ही बारीक होते हैं, बहुत छोटे-छोटे होते हैं। मैं आपको अभी दिखाती हूँ कटोरी में निकाल कर। बहुत बारीक बीज हैं, ये देख रहे हैं। ये अपने हिसाब से आपको जितनी पौध तैयार करनी है बीज ले लें। या मैंने गमले में मिट्टी भर ली है, मिट्टी को गीला कर लिया है। या मैं थोड़े से बीज ले रही हूँ। बीजों को हाथों पे निकाल लेंगे थोड़ा सा। ये बहुत ही बारीक बीज हैं। अब थोड़े थोड़े बीजों को मिट्टी के ऊपर ऊपर बुरक देंगे, थोड़ा थोड़ा बुरक दें। या मैंने सारे बीजों को डाल दिया है। अब इसमें बिल्कुल हल्की सी मिट्टी डालेंगे। मिट्टी को थोड़ा थोड़ा बुरक देंगे इस पे बीजों पर। बीज अच्छे से ज़्यादा से कवर ना हो, बिल्कुल हल्की हल्की मिट्टी डालेंगे, क्योंकि जितनी बीज की मोटाई है उसके हिसाब से हमें मिट्टी की लेयर डालनी है। उसके बाद इस बीजों को ढक देंगे किसी अखबार या किसी गत्ते से। कुछ दिनों के बाद आप इसमें देखेंगे कि इसमें छोटे-छोटे पौधे निकल आए हैं। धीरे धीरे हमारे पौधे और बड़े हो गए हैं। यहाँ और बड़े हो गए हैं हमारे पौधे। यह हमारे और पौधे बड़े हो, हो गए हैं धीरे धीरे। पौधे मेरे इतने सारे इसलिए नहीं लगे, बीच में बारिश आ गई थी, शायद बीज उसी की वजह से ख़राब हो गए। यहाँ हमारे पौधे और बड़े हो गए हैं कितने, इनमें फूल भी आ गया है। अब इनको गमले में हम लगाएंगे अलग-अलग करके। यहाँ मेरे पौधे बड़े हो गए हैं। अब इनको मैं अलग-अलग गमलों में लगाऊंगी। इनको लगाने के लिए सबसे पहले जिस पौधे को निकालने हैं उनको गमले की मिट्टी को गीला कर लेंगे और साथ में जिसमें लगाना है उसमें भी मिट्टी को गीला कर लें। यहाँ मैंने बड़ा गमला लिया है, इसमें मैं तीन पौधे लगाऊंगी। अब किसी नुकीली चीज़ से पौधे को आराम से नीचे से मिट्टी से खोद के निकाल लें, जिससे जड़ें आराम से निकल जाएं, जड़ें ना टूटें। पौधे को आराम से निकाल लें। ऐसे मैंने और पौधे भी बाहर निकाल लिए हैं।
पौधों को निकाल लिया है मैंने आराम से। अब गमलों में लगाएँगे, मिट्टी से एक गड्ढा बना लें, उंगली से गड्ढा बना के इसमें पौधे को लगा दें। ऐसे और गड्ढा बना के पौधों को उसमें लगा दें और उसकी जड़ों को ढक देंगे हम। यहाँ पे मैं तीसरा पौधा लगा रही हूँ, इसको भी गड्ढे में दबा देंगे मिट्टी को, जड़ों को अच्छे से ढक दें। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पौधा हमारा लग चुका है। इसको भी एक दिन हम यहाँ छाया में ही रखेंगे, धूप में ना रखें। पौधे लगाने के बाद मैंने और भी पौधे दूसरे गमले में लगा दी हैं और एक दिन के बाद इसे धूप में रख दें। हमारे पौधे लग के तैयार हैं।